आज हम देखेंगे 3D आकारों के जालों से संबंधित मिथ्या धारणा और गलती। मिथ्या धारणा, नीचे दर्शाए जालों यानी Nets में से किस जाल से घन यानी क्यूब की रचना हो सकती है? कुछ बच्चे जाल को देखकर कौन सा त्रिविमीय आकार बनेगा इसकी कल्पना यानी विजुअलाइज नहीं कर पाते। वे दिए सवाल का जवाब नहीं दे पाते। इस समस्या को दूर करने के लिए पेपर या गत्ते पर जाल खींचकर और उसे काटकर उससे त्रिविमीय आकार बनाने का प्रयास करना चाहिए। ऐसा करते समय जाल का कौन सा फलक त्रिविमीय आकार में किस स्थान पर व्यवस्थित हो रहा है, इसका ध्यान रखना चाहिए। घन का जाल दर्शाने के लिए किताबों में तथा सिखाते समय पहले जाल का अक्सर प्रयोग किया जाता है, जिससे बच्चों की मिथ्या धारणा बन जाती है कि सिर्फ़ इसी जाल से एक घन की रचना की जा सकती है। इसलिए वे ऑप्शन एक जवाब देते हैं, जो कि गलत जवाब है। कुछ बच्चे सिर्फ़ यह देखते हैं कि यहाँ प्रत्येक जाल में छह वर्गाकार फलक यानी स्क्वायर फेसेस है। चूँकि घन के भी छह फलक होते हैं, इसलिए वे सोचते हैं कि दर्शाए गए तीनों जालों से घन की रचना की जा सकती है। यहाँ वे जाल से त्रिविमीय आकार की कल्पना करना नजरअंदाज कर देते हैं और ऑप्शन दो जवाब देते हैं, लेकिन यह भी एक गलत जवाब है। यहाँ प्रत्येक जाल में छह वर्गाकार फलक ज़रूर है, लेकिन अगर हम कल्पना करेंगे तो सिर्फ़ जाल ए और जाल बी से ही घन की रचना की जा सकती है। अगर जाल सी की बात करें तो इसमें ये दोनों फलक एक दूसरे के ऊपर आते हैं तथा एक फलक का स्थान खाली रहता है, इसलिए जाल सी से घन की रचना नहीं की जा सकती। यानी कि ऑप्शन तीन सही जवाब है। गलती। कुछ बच्चों को त्रिविमीय आकार दिया जाए और इसका जाल खींचने के लिए कहा जाए तो वे जाल नहीं खींच पाते। कुछ बच्चे कल्पना नहीं कर पाते कि दर्शाए गए त्रिविमीय आकार के लिए कौन सा जाल सही है, इसलिए वे दिए सवाल का जवाब नहीं दे पाते। यदि हम इस आकार को दर्शाई गई रेखाओं के अनुदिश काटते हैं तो हमें इस प्रकार का जाल प्राप्त होगा।
इसी तरह यदि हम इसे किनारों के अनुदिश काटेंगे तो हमें इस प्रकार का जाल प्राप्त होगा। अब आप स्वयं सोचिए कि इस आकृति को कैसे काटा जाए कि हमें इस प्रकार का जाल प्राप्त होगा। दर्शाई गई आकृति एक घनाभ यानी क्यूबॉइड है। इसका जाल खींचने के लिए हम किसी एक आयत को आधार मान सकते हैं। फिर इसके चारों किनारों पर आने वाले फलकों की पहचान कर इन्हें जाल में आधार के चारों किनारों पर खींच सकते हैं। फिर आधार के सम्मुख फलक को उचित स्थान पर रखकर जाल पूरा किया जा सकता है। यह आवश्यक नहीं कि किसी ठोस का एक ही जाल हो, बल्कि जाल अलग-अलग भी हो सकते हैं। जैसे एक घनाभ के इस प्रकार अलग-अलग जाल हो सकते हैं। वीडियो रोककर कल्पना कीजिए कि इनसे एक घनाभ कैसे बनेगा। आज हमने देखी 3D आकारों के जालों से संबंधित मिथ्या धारणा और गलती।